हेलो दोस्तों, welcome to your channel Learn With Revant. Dosto Aaj Ki Is video में हम जानेंगे कि आप आफ्टर डूइंग LLB या फिर आप LAW Karne Ke Bad Me या फिर लॉयर बनने के बाद में आपके पास कौन-कौन से Government Jobs के ऑप्शंस रहते हैं या फिर कौन-कौन सी Government Jobs आप ले सकते हैं या फिर उनके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो एज अ लॉयर आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस रहते हैं, आप स्टेट गवर्नमेंट के अंदर या सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर उन जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। सबसे पहले स्टेट गवर्नमेंट की बात करते हैं तो आपके पास ऑप्शन रहता है to become a junior legal officer. You can become junior legal officer in the state, JLO, जो कनिष्ठ विधि अधिकारी या फिर विधि अधिकारी होती हैं, उस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद में आपके पास ऑप्शन रहता है APP, असिस्टेंट पब्लिक प्रोसिक्यूटर बनने का, सहायक लोक अभियोजक बनने का आपके पास ऑप्शन रहता है। उसके बाद आप law officer in the banks बन सकते हैं, जो लॉ ऑफिसर होते हैं या फिर पैनल एडवोकेट्स होते हैं वो आप बैंक्स के अंदर बन सकते हैं। उसके बाद में आप यदि रेलवे के अंदर Government Job चाहते हैं लॉ डिपार्टमेंट में तो आप CLA, chief law assistant बन सकते हैं। Then you will be promoted to law officer, then आप सीनियर लॉ ऑफिसर बन जाएंगे जो कि ग्रुप ए गेस्टेड पोस्ट होती है। उसके बाद में यदि आप इंडियन आर्मी में जॉब चाहते हैं तो इंडियन आर्मी के अंदर आप जैग के लिए अप्लाई कर सकते हैं, जज advocate general. Direct you can be, become, you can become a lieutenant, यानी आप लेफ्टिनेंट बन सकते हैं एसएसबी इंटरव्यू के बाद में। फिर आपके पास एक ऑप्शन और आता है स्टेट के अंदर, आप सिविल जज बन सकते हैं। स्पेशली इन राजस्थान जो वैकेंसी होती है वो होती है आरजेएस की, राजस्थान जुडिशरी सर्विसेज, जो लोअर जुडिशरी की वैकेंसी होती है उसमें आप सिविल जज बन सकते हैं। और उसके बाद आपके पास एक ऑप्शन आता है direct become ADJ, additional district जज आप बन सकते हैं after 7 year of practice in law, यानी आपकी 7 साल की एज अ लॉयर प्रैक्टिस हो गई है तो आप डायरेक्ट ADJ, एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जज बन सकते हैं। उसके बाद आप स्टेट के अंदर लीगल रिसर्चर भी बन सकते हैं या फिर आप सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर लॉ ऑफिसर या लीगल ऑफिसर बन सकते हैं। और साथ ही साथ दोस्तों आप एज अ लॉ स्टूडेंट या फिर आफ्टर डूइंग LLB आप एज अ लॉयर भी किसी भी कोर्ट में प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो आपके पास मोर और लेस 10 ऑप्शन या उससे कुछ और भी ऑप्शंस हैं जो आपके पास रहते हैं जो आप LLB करने के बाद में या एज अ लॉयर आप ऑप्ट कर सकते हैं। उसके साथ में जो नॉर्मल जो गवर्नमेंट जॉब जॉब्स होती हैं, गवर्नमेंट वैकेंसीज होती है, उसके लिए भी आप अप्लाई कर सकते हैं, जैसे एसएसबी, रेलवे या फिर जो भी अन्य टाइप की वैकेंसी होती है। Actually I don't have an experience in this type of government jobs. और दूसरी चीज़ जो मेरा पर्सनल सजेशन है आपको वो ये है कि यदि आपने LLB कर लिया है या LLB कर रहे हैं या फिर आप एज अ लॉयर हैं तो आप ये 10-12, यदि आपको Government Jobs चाहिए तो आप इन 10-12 वैकेंसीज के लिए ट्राई कीजिए, उसके अलावा आप कहीं मत जाइए। I know n number of lawyers and many law students who are pursuing for LDC, stenographers, daroga sub inspectors, constable और ऐसी ऐसी जॉब्स के लिए वो अप्लाई करते हैं। I am not saying, फिर मैं कह रहा हूँ, एक बार फिर मैं कह रहा हूँ कि ये Government Jobs छोटी नहीं है या फिर मतलब अच्छी है, अपनी जगह अच्छी है और Government Jobs की आज वैल्यू भी बहुत है, लेकिन आप दूसरों का हक मत छीनिए। क्योंकि काफ़ी एक स्टूडेंट है जो अभी इनकम टैक्स में शायद इंस्पेक्टर बना है, I don't know कि वेदर कस्टम में है या इनकम टैक्स में है, तो मेरी उससे बात चल रही थी, तो मैंने कहा कि if you want to be government job तो LLB क्यों किया? तो उसने कहा कि सर हमें आर्टिकल 19(1) जी के अंदर फंडामेंटल राइट है, right to practice any profession, trade और occupation in any part of India, यदि हम उसके लिए एलिजिबल हैं। तो ऐसा तो ज़रूरी ही नहीं है कि आप कुछ भी कर सकते हो। जैसे एक आईएएस है, आईएएस अपनी जॉब को क्विट कर सक, रेजिग्नेशन देके वो प्यून भी बन सकता है, लेकिन वो बनता तो नहीं है ना। और एज अ एडवोकेट, जब आप एडवोकेट बन जाते हो तो I want to quote the judgment of Patna High Court. Patna High Court ने कहा है advocate is the officer of the court. आप ऑफिसर ऑफ द कोर्ट हो, एनरोल्ड एडवोकेट हो, उसके बाद में आप स्टेनो बनते हो, एलडीसी बनते हो, so I don't think it make a sense. इसका कोई सेंस मुझे लगता नहीं है। मेरा पर्सनल जो व्यू है वो यही है। उसके साथ में सबसे पहले मैं आपको दो एग्जाम्पल देना चाहूँगा एज अ मोटिवेशन कि आपने दो नाम बहुत सुन रखे होंगे जो कि पॉलिटिक्स में है। एक तो है कपिल सिब्बल साहब का, दूसरा है रामनाथ कोविंद साहब का। रामनाथ कोविंद साहब जो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया हैं, उन्होंने यूपीएससी सीएससी का एग्ज़ाम क्रैक किया था। यूपीएससी सीएससी जो आईएएस के लिए एग्ज़ाम होता है, लेकिन उन्होंने वहाँ पे ज्वाइन नहीं किया। I think he got a IRS या आईपीएस उन्हें मिल रहा था, लेकिन उन्होंने ज्वाइन नहीं किया। फिर हमारे पास एक एग्जाम्पल आता है कपिल सिब्बल साहब का। कपिल सिब्बल साहब का, Kapil Sibal also crack the UPSC CSC examination और उन्होंने आईएएस का अपॉइंटमेंट लेटर भी आ गया था, लेकिन उन्होंने आईएएस ज्वाइन नहीं किया। इन दोनों ने ये कहा था कि एज अ लॉयर हमें ज़्यादा प्राउड फील होगा, ना कि हम एज अ आईएएस ज्वाइन किए हैं या फिर एज अ आईपीएस हम बने। तो आप सोचिए कहाँ पॉलिटिशियंस ने आईएएस आईपीएस को छोड़ दिया और कहाँ आप प्यून के लिए या एलडीसी के लिए दौड़ रहे हैं या भाग रहे हैं या फिर इस प्रोफेशन को छोड़ रहे हैं। If you want be advocate then you have to pursue LLB. यदि वकील बनना चाहते हैं या फिर ये आठ दस जॉब चाहते हैं तभी LLB कीजिए, अदरवाइज आप मत कीजिए। आपको सिर्फ गवर्नमेंट जॉब चाहिए तो you can आप बी ए बी एस सी, बहुत सारे ऑप्शन आपके पास रहते हैं। Don't go for LLB यदि आपको गवर्नमेंट जॉब्स ही चाहिए तो। और ये गवर्नमेंट जॉब जो आठ दस हमने डिस्कस की है वो आपको चाहिए तो आप LLB कर सकते हैं। और इस प्रोफेशन के अंदर आप आते हैं तो प्लीज़ पूरे डेडिकेशन के साथ आइए, आप लॉ पढ़िए और इस प्रोफेशन को बदनाम मत कीजिए। Thank you.